paresh rawal एक भारतीय फिल्म अभिनेता हैं, जिन्होंने मुख्य रूप से हिंदी, गुजराती, तेलुगु, अंग्रेजी और मराठी फिल्मों में काम किया है। वह 2014 की लोकसभा के सांसद भी रह चुके हैं। उन्होंने अपने करियर की शुरुआत वर्ष 1986 में आई फिल्म अर्जुन से की थी। वह अब तक सैकड़ों फिल्मों का हिस्सा रह चुके हैं और कई सारे सम्मान जैसे पद्मश्री, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार और फिल्म फेयर अवार्ड्स उनके नाम हैं। नाम paresh rawal, जन्म 30 मई 1950, जन्म स्थान मुंबई, महाराष्ट्र। पिता का नाम दह्यालाल रावल, माता का नाम ज्ञात नहीं। शिक्षा सिविल इंजीनियर, पेशा अभिनेता, पूर्व सांसद। पहली फिल्म अर्जुन, पत्नी का नाम स्वरूप संपत, बेटों के नाम आदित्य और अनिरुद्ध। paresh rawal ka janm 30 मई 1950 को मुंबई, भारत में हुआ है। वह एक गुजराती ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक रखते हैं। परेशा बहुत छोटे थे जब उनके पिता दह्यालाल रावल मुंबई शिफ्ट हो गए। परेश ने अपनी पढ़ाई मुंबई से ही पूरी की। paresh rawal एक प्रसिद्ध अभिनेता के रूप में जाने जाते हैं। उनके द्वारा कई फिल्में की गई है। इनका विवाह अभिनेत्री और मिस इंडिया बनी स्वरूप संपत के साथ हुआ। इनके दो बच्चे आदित्य और अनिरुद्ध हैं। आदित्य रावल भी अपने पिता की तरह अभिनेता बनाना चाहते हैं और फिल्म बमफाड़ के जरिए फिल्मों में अपना डेब्यू करने जा रहे हैं। अपनी शिक्षा उन्होंने Narsee Monjee college of commerce and economics से ली। paresh rawal बॉलीवुड इंडस्ट्री में सबसे बहुमुखी और शानदार अभिनेता है। इनकी रुचि क्रिकेट में बहुत है, कई मैचों में इनको देखा गया है। paresh rawal ने 1985 में अर्जुन की सहायक भूमिका में अपनी शुरुआत की। यह 1986 की ब्लॉकबस्टर फिल्म थी जिसने उन्हें महान अभिनेता के रूप में स्थापित किया। वह 1980 और 1990 के दशक में 100 से अधिक फिल्मों में दिखाई दिए, मुख्यतः खलनायक के रूप में राजा अंकल, राम लखन, दाऊद, बाजी और बहुत सारे किरदार निभाए। 1990 के दशक में उन्होंने पंथ कॉमेडी अंदाज अपना अपना में भी अभिनय किया, जिसमें उन्होंने दोहरी भूमिका निभाई। paresh rawal को दर्शकों और आलोचकों दोनों द्वारा 2000 के बॉलीवुड पंथ क्लासिक हेरा फेरी तक एक चरित्र अभिनेता के रूप में माना जाता था, जिसके बाद उन्होंने मुख्य अभिनेता या मुख्य नायक के रूप में कई हिंदी मुख्यधारा की फिल्मों में अभिनय किया। परेश ने फिल्म हेरा फेरी में मंदबुद्धि, उद्दाम और दयालु मराठी जमींदार बाबूराव गणपतराव आप्टे का किरदार निभाया। वह राजू, अक्षय कुमार और श्याम सुनील शेट्टी को अपने घर में मेहमान के रूप में लेता है।
फिल्म को मिली बड़ी राष्ट्रव्यापी सफलता का एक महत्वपूर्ण कारण उनका अभिनय था। अपने प्रदर्शन के लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता का फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उन्होंने फिल्म फिर हेरा फेरी 2006 की अगली कड़ी में बाबूराव के रूप में अपनी भूमिका दोहराई, जो सफल भी रही। उन्होंने तेलुगु बॉक्स ऑफिस पर हिट फिल्मों में अपनी खलनायक की भूमिकाओं के लिए व्यापक पहचान प्राप्त की है, जैसे कि कशाना कशम उन्नीस सौ इक्यानवे, मनी उन्नीस सौ तिरानवे, मनी मनी उन्नीस सौ पंचानवे, गोविंदा गोविंदा उन्नीस सौ चौरानवे, रिक्शावोडू उन्नीस सौ पंचानवे, बावगारू बगुन्नारा उन्नीस सौ अट्ठानवे, शंकर दादा एम बी बी एस दो हज़ार चार और टीन मार दो हज़ार ग्यारह। हिंदी सिनेमा में उनकी अन्य उल्लेखनीय कृतियां नाम उन्नीस सौ छियासी, शिवा उन्नीस सौ नब्बे, मोहरा उन्नीस सौ चौरानवे, तमन्ना उन्नीस सौ छियानवे हैं, जिसमें उन्होंने ऐतराज दो हज़ार चार, टेबल नंबर इक्कीस दो हज़ार तेरह की एक बेहतरीन किरदार की भूमिका निभाई और जिला गाजियाबाद दो हज़ार तेरह आदि में अभिनय किया। फिर उन्होंने अंदाज अपना अपना उन्नीस सौ चौरानवे, चाची चार सौ बीस उन्नीस सौ सत्तानवे, हेरा फेरी दो हज़ार, नायक दो हज़ार एक, आंखें दो हज़ार दो, आवारा पागल दीवाना दो हज़ार दो, हंगामा दो हज़ार तीन जैसी हिट फिल्मों में काम किया। हुचुल दो हज़ार चार, दीवाने हुई पागल दो हज़ार पाँच, गरम मसाला दो हज़ार पाँच, फिर हेरा फेरी दो हज़ार छह, गोलमाल फन अनलिमिटेड दो हज़ार छह, भागम भाग दो हज़ार छह, भूल भुलैया दो हज़ार सात, वेलकम दो हज़ार सात, ओए लकी लकी ओए दो हज़ार एक, आतिथि तुम कब जाओगे दो हज़ार दस, O M G oh my god दो हज़ार बारह, वेलकम बैक दो हज़ार पंद्रह, उरी और टाइगर जिंदा है दो हज़ार सत्रह। उनकी नवीनतम फिल्म संजू वर्ष की सबसे प्रत्याशित फिल्म है, जो संजय दत्त की बायोपिक है, जिसमें paresh rawal ने सुनील दत्त की भूमिका निभाई है। paresh rawal ने लोकसभा चुनाव 2014 में बीजेपी ज्वाइन कर ली। अहमदाबाद पूर्व निर्वाचन क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के सांसद सांसद के रूप में जीते, जिसके बाद उन्हें 2019 में भी चुनाव लड़ने का न्योता मिला, लेकिन उन्होंने लोकसभा 2019 का चुनाव लड़ने से मना कर दिया, जिसकी वजह उन्होंने राजनीति को पर्याप्त समय नहीं देना बताई। रावल ने भले ही चुनाव लड़ने से मना कर दिया हो, लेकिन वह खुद को भारतीय जनता पार्टी का समर्थक बताते हैं।
मनोरंजन उद्योग में उनके योगदान के लिए 2014 में उन्हें भारत सरकार द्वारा भारत के चौथे सबसे बड़े नागरिक पुरस्कार पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। उन्नीस सौ चौरानवे जीता वो छोकरी और सर के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार उन्नीस सौ तिरानवे जीता सर के लिए फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ खलनायक पुरस्कार उन्नीस सौ पंचानवे नामांकित फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ खलनायक पुरस्कार उन्नीस सौ छियानवे नामांकित फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता पुरस्कार राजा 2001 जीता हेरा फेरी के लिए फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता का पुरस्कार 2003 जीता आवारा पागल दीवाना के लिए फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता का पुरस्कार उन्नीस सौ छियानवे जीता। राजा के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता 2001 जीता। हेरा फेरी के लिए सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता का स्टार स्क्रीन अवार्ड 2003 जीता। आवारा पागल दीवाना के लिए सर्वश्रेष्ठ हास्य कलाकार के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड 2001 जीता। हेरा फेरी के लिए आईफा सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता का पुरस्कार 2001 हेरा फेरी के लिए कॉमिक रोल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जी सिने अवार्ड 2003 आवारा पागल दीवाना के लिए कॉमिक रोल में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए Zee cine award 2010 nominated Zee cine awards best comedian at Atithi Tum Kab Jaoge 2010 नामांकित जी सिने अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री को आक्रोश के लिए एक नकारात्मक भूमिका 2012 नामांकित रेडी फॉर कॉमिक रोल में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए अप्सरा अवार्ड।